SANJU SAMSON, इनकी कहानी सबसे अलग है। एक ऐसे बल्लेबाज, विकेट कीपर बल्लेबाज जिनको कि बहुत हाई रेट किया जाता है और अचानक ही किसी सीजन में SANJU SAMSON रनों का अंबार भी लगा देते हैं, गेंदबाजों को फाड़ देते हैं जिस तरीके से वो रन बनाते हैं। लेकिन जब भी भारतीय टीम में खेलने का मौका मिला है, बहुत ज़बरदस्त तरीके से अब तक हमने उनका प्रदर्शन देखा नहीं है। तो क्या मान करके चलें कि SANJU SAMSON का गेम ओवर हो चुका है, अब चयनकर्ता उनको मौका नहीं देंगे भारतीय टीम में? और इसी को लेकर के कुछ बड़ी अपडेटेड इंफॉर्मेशन आई है, खबर आई है और मैं इसीलिए आप लोगों के लिए वीडियो लेकर के आया हूं। तो इस वीडियो को आप आखिरी तक जरूर देखिएगा और चैनल को अगर आपने SUBSCRIBE नहीं किया दोस्तों तो अपने दोस्तों के साथ और आप खुद भी चैनल को जरूर SUBSCRIBE कर लीजिएगा। SANJU SAMSON का जब भी नाम आता है सबसे पहले आप सुनते होंगे जस्टिस फॉर SANJU SAMSON, क्योंकि बहुत ज़्यादा सोशल मीडिया पर जस्टिस फॉर SANJU SAMSON, क्योंकि आ, उनको मौका नहीं मिलता था भारतीय टीम में खेलने का, मौके मिले तो उसमें गैप बहुत ज़्यादा थे। 2015 में डेब्यू किया, उसके बाद SANJU SAMSON फिर खो गए थे। तो सोशल मीडिया पर इस तरीके की चीज़ें आपने हज़ारों दफ़ा देखी होगी कि भाई justice for SANJU SAMSON, justice for SANJU SAMSON. लेकिन एक बात बिल्कुल तय है कि यार कोई भी खिलाड़ी का जस्टिस सोशल मीडिया पर नहीं होता है। जस्टिस खिलाड़ी अपने साथ में करे तो फिर सब कुछ बेहतर हो जाता है। SANJU SAMSON को लेकर के हम सबने बातचीत की कि उनको मौके मिलने चाहिए, अच्छे बल्लेबाज हैं, अच्छे खिलाड़ी हैं। इस साल भी आईपीएल में उन्होंने कमाल की कप्तानी की थी, राजस्थान रॉयल्स के लिए अच्छी बल्लेबाजी की थी, मैच फिनिश कर रहे थे वो और रियान पराग। लेकिन SANJU SAMSON को जब श्रीलंका के खिलाफ में टी ट्वेंटी फॉर्मेट में मौका मिला, उससे ठीक पहले संजू खेल रहे थे जिम्बाब्वे के खिलाफ भी, वहां पर एक मैच में रन भी किया, अर्धशतक लगाया था SANJU SAMSON ने। लेकिन जब सबसे जरूरत वाले टूर्नामेंट की बात आती है, जहां पर कि संजू के बल्ले से रन चाहिए था, श्रीलंका में दो मैचेस मिले SANJU SAMSON को, दोनों मैचेस में SANJU SAMSON पूरी तरीके से विफल रहे और SANJU SAMSON खाता भी नहीं खोल पाए। और ये जो चीज हुई है वो gautam gambhir को पसंद नहीं आई है, ये जो चीज हुई है वो चयनकर्ता ajit agarkar को पसंद नहीं आई है। और ऐसे में SANJU SAMSON का गेम ओवर हो जाएगा टी ट्वेंटी फॉर्मेट में। टी ट्वेंटी फॉर्मेट में SANJU SAMSON का चयन बांग्लादेश के खिलाफ में होना अब बहुत मुश्किल नजर आ रहा है और उनकी जगह पर ishan kishan की टीम इंडिया में वापसी हो सकती है, यह खबर आ रही है। इससे पहले मैं और डिटेल में आपको बताऊं, उससे पहले मैं आपको एक बार समझा देता हूं कि SANJU SAMSON ने अब तक टी ट्वेंटी फॉर्मेट में करा क्या है। तीस मैचेस खेले हैं SANJU SAMSON ने और इन तीस मैचेस में चार सौ चौवालीस रन बनाए हैं। इसके अलावा इनका जो हाईएस्ट स्कोर है वो सतहत्तर है, लेकिन एवरेज SANJU SAMSON का बहुत नीचे है, मात्र उन्नीस दशमलव तीन का। यह बहुत मामूली सा एवरेज है संजू जैसे बल्लेबाज को देखते हुए, और स्ट्राइक रेट एक सौ इकतीस का है। तो कहीं ना कहीं SANJU SAMSON का ग्राफ टी ट्वेंटी फॉर्मेट में नीचे आया है। मौके मिले हैं, उस मौके को ठीक तरीके से संजू भुना नहीं पाए हैं। और जिस तरीके से श्रीलंका में स्पिनर के खिलाफ में ये आउट हुए, उसके बाद तीसरे मैच में भी इनका विकेट निकल गया, इनको भाई ऊपर प्रमोट किया गया। दूसरे आपको याद होगा टी ट्वेंटी मैच में तो शुभमन गिल नहीं खेल रहे थे, इनसे ओपन कराई गई, लेकिन महेश तीक्षणा ने इनको बोल्ड कर दिया। तीसरे टी ट्वेंटी मैच में भी इनको मौका मिला, लेकिन वहां पर भी खाता नहीं खोल पाए और उनके तेज गेंदबाज ने उनको आउट कर दिया SANJU SAMSON को। यानी कि कहीं ना कहीं SANJU SAMSON जब बैटिंग करने के लिए जाते हैं शुरुआती पल में काफी ज्यादा नर्वस रहते हैं और इसको कहीं ना कहीं सुधारने की जरूरत है। और इसीलिए चयनकर्ता साथ ही साथ gautam gambhir, जो खबर आ रही है वो यही है कि टी ट्वेंटी फॉर्मेट में बांग्लादेश के खिलाफ में, जिसकी शुरुआत कुल मिलाकर के 6 अक्टूबर से होगी, वहां पर टीम में फेरबदल आपको देखने को मिलेगा और वहां पर SANJU SAMSON की जगह पर ishan kishan को भारतीय टीम में शामिल किया जा सकता है, यह खबर आ रही है। और इसमें बहुत ज्यादा रियलिटी नजर आ रही है। जिस तरीके से ishan kishan इस समय डोमेस्टिक में रन बना रहे हैं, SANJU SAMSON को नहीं चुना गया दिलीप ट्रॉफी के लिए, वो अलग एक केस है। लेकिन जब SANJU SAMSON को भारतीय टीम में खेलने का मौका मिला, जब टॉप लेवल पर खेलने का मौका मिला, संजू ने निराश किया है। ओडीआई फॉर्मेट में संजू की कहानी अलग है। ओडीआई में SANJU SAMSON ने 16 मैचेस खेले हैं और इन 16 मैचेस में कुल मिलाकर के 510 रन बनाए हैं। 108 इनका उच्चतम स्कोर है जो दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ में उन्होंने इसी साल शतक लगाया था और इनका एवरेज छप्पन का है, स्ट्राइक रेट लगभग 100 का है। ओडीआई फॉर्मेट में संजू के आंकड़े बहुत लाजवाब हैं, लेकिन मैं टीम से बाहर की बात कर रहा हूं टी ट्वेंटी फॉर्मेट की, जहां पर कि चयनकर्ता ajit agarkar और कोच gautam gambhir जो हैं वो एक गंभीर फैसला ले सकते हैं और वहां पर ishan kishan की वापसी हो सकती है SANJU SAMSON की जगह पर। आप लोगों का क्या मानना है टी ट्वेंटी फॉर्मेट में ishan kishan या SANJU SAMSON? आप हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। लेकिन खबर यही आ रही है दोस्तों कि ishan kishan की टी ट्वेंटी में वापसी, SANJU SAMSON T twenty team से बाहर हो जाएंगे। श्रीलंका में जिस तरीके से उन्होंने प्रदर्शन किया, पूरी तरीके से निराश किया और इसका खामियाजा उनको भुगतना पड़ सकता है आने वाले बांग्लादेश सीरीज में। आने वाले चार टी ट्वेंटी मैचेस की सीरीज जब भारतीय टीम दक्षिण अफ्रीका जाएगी, हो सकता है कि वहां पर उनका चयन ना हो। आप लोगों का क्या कहना है, आप हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा।